Hello friends, this is Purnima from Subharti computer classes. आज के वीडियो में हम जानेंगे कि अगर हमें Python पे इस तरीके से ट्रायंगल प्रिंट करना है तो किस तरीके से इसकी कोडिंग करेंगे। सो, बिल्कुल इजी मेथड से जानेंगे इस तरीके के पैटर्न बनाने के बारे में। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए इस पैटर्न को अगर हमें Python पे बनाना है तो सबसे पहले हम क्या देख रहे हैं कि इसमें जो हमारी कितनी रो हैं, तो हमारी इसमें फाइव रो हैं। फर्स्ट रो हमारी ये है, सेकंड रो हमारी ये है, थर्ड हमारी ये रो है, फोर्थ ये है और फिफ्थ हमारी ये रो है। तो कितनी रो हैं? फाइव रो हैं। तो सबसे पहले हम रो के लिए अपना एक लूप चला देंगे। तो यहाँ पे हमने फॉर लूप चलाया, आई इन रेंज, आई जो हमारा चल रहा है ये चल रहा है रो के लिए। आई को देखिए यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट देना है कि कब से ये स्टार्ट हो, तो वन से स्टार्ट हो, कब तक चले। मैं फाइव रो चाहिए, मीन्स यहाँ पे हम दे देंगे सिक्स। जब हम सिक्स देंगे तो एक कम चलता है ये, तो फाइव तक चलेगा। यहाँ पे हमने ब्रैकेट क्लोज किया, कोलन लगाया, तो ये तो हमारी रो की बात हो गई। इसके बाद क्या है, अब देखिए आप यहाँ पे क्या सबसे पहले स्पेस प्रिंट होंगे। तो एक रो में हमारे कितने कॉलम्स हैं, एक दो तीन चार पाँच, ये देखिए फाइव स्टार हैं। और फर्स्ट रो में हमारे कितने स्टार हैं, केवल वन स्टार प्रिंट हुआ है, मीन्स फोर ये क्या है, स्पेसेस हैं। तो पहले फोर स्पेसेस है, उसके बाद हमारे स्टार को प्रिंट करें। सेकेंड रो में हमारे कितने स्पेस हैं, सेकेंड रो में देखिए हमारे कितने थ्री स्पेसेस हैं। फिर कितने स्पेसेस हैं, फिर टू है, फिर वन है और लास्ट में एक भी स्पेस नहीं है। तो सेकंड वाला जो लूप चलेगा वो हमारा किसके लिए चलेगा, स्पेस के लिए। तो यहाँ पे हम फॉर चलाएंगे। तो देखिए स्पेस के लिए हम के को चला रहे हैं, के इन रेंज, और हमारा ये कब से कब तक चले, इसे हम वन से चलाएंगे और कब तक चले, सिक्स माइनस आई चले। अभी देखिए सिक्स माइनस आई, आई में फर्स्ट टाइम कितना लेकर के आएगा, आई में फर्स्ट टाइम ये लेकर के आएगा वन। तो यहाँ पे सिक्स है, माइनस वन हो जाएगा तो कितना, फाइव बचा, फाइव बचा मीन्स फोर तक चलेगा, वन से फोर तक। और यहाँ पे ब्रैकेट ओपन किया, स्पेसेस के लिए बस इन्वर्टेड कॉमा ओपन करेंगे, स्पेस देंगे, इन्वर्टेड कॉमा को क्लोज कर देंगे और उसी लाइन में स्पेसेस हर बार चलने हैं, प्रिंट होने हैं। तो यहाँ पे क्या एंड फंक्शन चला देंगे, इन इक्वल का साइन लगाया, inverted comma open close bracket close. तो ये हमारा क्या है, स्पेस के लिए हो गया। अब देखिए इसमें इंडेंट का ध्यान रखिएगा और जहाँ से आपका के का चला है उसी के जस्ट नीचे आप फॉर चलाइए जे, मीन्स जो आपका स्टार प्रिंट करेगा। तो अब स्टार प्रिंट करने के लिए हम क्या चलाएंगे, जे में चला देंगे लूप। तो for J in range, bracket open किया। अब इसे हम कैसे समझेंगे कि कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, देखिए वन से तो चलेगा तो हम यहाँ पे वन से चला रहे और आई प्लस वन चले, आई प्लस वन।
यहाँ पे हमने ब्रैकेट क्लोज किया और कोलन लगाया। पहले हम यहाँ पे प्रिंटिंग करा लें, फिर बताएंगे किस तरीके से इसकी वर्किंग है। तो यहाँ पे हमने प्रिंट चलाया। अब इसी के जस्ट नीचे नेक्स्ट लाइन के लिए हम क्या है, जब ये इनर लूप हमारा ख़त्म हो जाएगा तो हमारा कर्सर किस पे आ जाए, नेक्स्ट लाइन पे आ जाए। तो केवल यहाँ पे प्रिंट ओपन और क्लोज कर देंगे। तो ये तो कोडिंग हो गई। अब इसे सेव करके सबसे पहले हम रन करा के देखते हैं कि हमारा रिजल्ट जो है सही आ रहा है कि नहीं। तो देखिए बिल्कुल करेक्ट फॉर्मेट में है, ये पैटर्न हमें बनाना था और सेम यही पैटर्न हमारा आ रहा है। अब ये किस तरीके से वर्किंग करा चलिए ये भी जान लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा क्या आई फर्स्ट टाइम वन से चल रहा है, less than six means I five तक चलेगा। इसके अंदर आएगा के में फर्स्ट टाइम के हमारा वन है, six minus I, I first time कितना लेकर आ रहा है वन, तो सिक्स माइनस वन हो जाएगा मीन्स फाइव, वन से फाइव तक तो एक कम चलेगा कितना, वन से फोर तक। क्या प्रिंट करे, ये देखिए स्पेसेस को प्रिंट करेगा। पहला स्पेस प्रिंट हुआ, फिर उसी लाइन में रहेगा क्योंकि एंड यहाँ पे काम कर रहा है, फिर दूसरा स्पेस प्रिंट किया, फिर ये फोर के वाले में आएगा। इस तरीके से फोर यहाँ पे स्पेसेस प्रिंट करेगा और जैसे ही कंडीशन फॉल्स मिलेगी तो क्या इस वाले फॉर पे ये आ जाएगा। फिर इसमें क्या है, जे कहाँ से स्टार्ट होगा, वन से स्टार्ट होगा और कहाँ तक जाएगा, I plus one. I first time अभी वन है और ये भी वन है, वन वन कितना टू हो गया, तो ये वन से चलेगा और लेस देन टू चलेगा, मीन्स एक बार चलेगा। एक बार चलेगा तो ये क्या प्रिंट करेगा, स्टार को प्रिंट करेगा। तो ये वाला आपका फर्स्ट टाइम स्टार प्रिंट हो जाएगा और कर्सर अभी आपका यहीं पे ब्लिंक करेगा। अब सेकंड टाइम ये क्या है, ये टू हो गया और ये क्या है, आई प्लस वन हुआ था, ये भी टू है, तो दोनों इक्वल हो गए। तो इक्वल में चलता नहीं है, फॉर लूप एक कम चलता है, तो ये कंडीशन इसको फॉल्स मिल जाएगी, तो ये प्रिंट पे आ जाएगा और हमारा कर्सर क्या नेक्स्ट लाइन पे आ जाएगा, मीन्स इस वाली लाइन पे यहाँ पे ये ब्लिंक करेगा। फिर ये कंट्रोल सबसे ऊपर भेजेगा, मीन्स आई के पास भेज देगा। इस बार आई हमारा क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, लेस देन सिक्स चलेगा, यहाँ पे आ जाएगा वन से चलेगा और ये क्या है सिक्स माइनस आई, सिक्स ये है, आई में कितना है टू है, तो यहाँ पे सिक्स माइनस टू हो गया, तो ये कितना फोर हुआ, मीन्स लेस देन फोर चलेगा, वन से थ्री तक चलेगा। तो क्या प्रिंट करेगा, थ्री बार यहाँ पे स्पेसेस आ जाएंगे और उसके बाद क्या है, फिर यहाँ पे जे के लूप में आ जाएगा। देखिए जब थ्री स्पेसेस यहाँ पे प्रिंट हो गए तो कर्सर यहाँ पे ब्लिंक करेगा, फिर जे वाले लूप में आएगा, वन से चलेगा, आई प्लस वन चलेगा, आई में टू है प्लस वन थ्री, तो लेस देन थ्री चलेगा, वन से less than three means one और टू, दो बार क्या प्रिंट करेगा स्टार, तो ये दोनों स्टार प्रिंट हो जाएंगे। फिर नेक्स्ट लाइन पे आ जाएगा, मीन्स यहाँ पे कर्सर ब्लिंक करेगा, फिर ये ऊपर चला जाएगा। तो इस बार ये कितना हो गया, अब थ्री हो गया है। फिर इसमें आ जाएगा, वन से स्टार्ट करेगा, अब सिक्स माइनस थ्री तो थ्री हो गया, तो क्या है लेस देन थ्री चलेगा, मीन्स वन और टू दो बार चलेगा। क्या प्रिंट करेगा, दो स्पेसेस को इस वाली लाइन में ये प्रिंट करेगा। फिर ये जे के लूप में आ जाएगा, आई हमारा कितना है आई हमारा यहाँ पे देखिए थ्री है, प्लस वन हो गया तो फोर हो जाएगा, लेस देन फोर चलेगा मीन्स थ्री तक चलेगा, तो वन से थ्री तक क्या स्टार को प्रिंट करेगा। तो ये देखिए थ्री बार स्टार प्रिंट किया, बस इसी तरीके से वर्किंग करेगा। जब कंडीशन फॉल्स हो जाएगी लास्ट लाइन में, इसकी जो स्टेटमेंट है वो फॉल्स हो जाएगा और हमारा प्रोग्राम वहीं से टर्मिनेट हो जाएगा। तो ये वाला सिंपल सा प्रोग्राम है। अब इसमें आपको थोड़ा सा चेंज करके दिखाते हैं तो आपका देखिए पैटर्न ही पूरा चेंज हो जाएगा। अगर हमें पिरामिड बनाना है तो जैसे हमने स्टार के जस्ट बाद कर्सर रखा और यहाँ पे बस एक स्पेस दे देंगे और इसे हम रन कराएंगे तो देखिए हमारा शेप क्या पिरामिड के फॉर्मेट में आ गया। कुछ भी बस कोडिंग में चेंज नहीं किया, बस ये स्टार प्रिंट करेगा, उसके बाद स्पेस दे रहा है तो दूसरा स्टार तो आगे बढ़ जाएगा। फिर ये इसने स्टार प्रिंट किया, फिर देखिए यहाँ पे स्पेस दे दिया, फिर स्पेस, तो इससे क्या हुआ पूरा पूरा पिरामिड के फॉर्मेट में आ गया। कितने इजीली देखिए पिरामिड हमारा बन गया। तो अगर आपको कभी एग्जाम में पिरामिड बनाने के लिए आता है तो आप बस ये कोडिंग ध्यान रखिएगा, बस इसी तरीके से आप पिरामिड को भी प्रिंट करा सकते हैं। अब जैसे यहाँ पे हमें नंबर्स को प्रिंट कराना है तो जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर हम यहाँ पे स्टार दे रहे हैं, सिंपल सा आई यहाँ पे प्रिंट करेंगे। तो आई जब प्रिंट करेंगे तो जो आई की वैल्यू होगी, मीन्स यहाँ पे देखिए फर्स्ट टाइम I चला, वन चला, के वाले लूप में आ जाएगा तो क्या स्पेसेस प्रिंट करेगा, फिर यहाँ पे जे में आ जाएगा, जे वन से चलेगा, आई प्लस वन चलेगा, लेकिन जो आई की वैल्यू है मीन्स फर्स्ट टाइम I की वैल्यू वन है तो वन ही प्रिंट करेगा एक रो में। फिर नेक्स्ट में आ जाएगा, फिर टू हो जाएगा, फिर इनर लूप में आएगा। तो जितने स्पेस हैं के स्पेस प्रिंट करता जा रहा है और जो आई की वैल्यू है वो जे प्रिंट कर देगा। तो सेकंड देखिए यहाँ पे पहली बार ये चलेगा, तब आई की वैल्यू टू है इसने प्रिंट किया, फिर ये दूसरी बार चलेगा तो आई की वैल्यू टू है तो फिर टू प्रिंट कर दिया, फिर इसी तरीके से चलेगा, बस इसी तरीके से इसकी वर्किंग होगी। लास्ट लाइन के बाद इसको कंडीशंस फॉल्स मिलेंगी और हमारा प्रोग्राम वहीं से फिनिश हो जाएगा। अब इसमें अगर हम जे की वैल्यू प्रिंट कराएंगे तो क्या है, हमें वैल्यू इंक्रीजिंग फॉर्मेट में मिलेंगी बढ़ते हुए क्रम में। तो एक बार हम इसको रन करा के देख सकते हैं। तो देखिए फर्स्ट टाइम इस बार क्या हम जे की वैल्यू प्रिंट करा रहे हैं, स्पेसेस हमारे उसी तरीके से हैं क्योंकि स्पेसेस में हमने कोई चेंज नहीं किया है, तो पैटर्न जो हमारा शेप है वो वही रहेगा। फर्स्ट टाइम वन प्रिंट करेगा जे, फिर क्या है पहली बार जे की वैल्यू वन होगी, सेकेंड टाइम जब रन होगा टू होगी, तो वन टू इंक्रीजिंग फॉर्मेट में आ रहा, क्योंकि ये वाला जो हमारा लूप है प्रिंटिंग तो इसमें करा रहे हैं, तो जे की वैल्यू तो हर बार चेंज हो रही है, तो जे की वैल्यू जो होगी वही यहाँ पे प्रिंट होकर के आ जाएगी। तो ये तो हमारे सिंपल से पैटर्न की बात हुई। अब हमें इसका रिवर्स पैटर्न अगर बनाना है, मीन्स ये वाला अगर हमें पैटर्न बनाना है तो हम किस तरीके से इसको बनाएंगे, चलिए ये भी देख लेते हैं। तो अगर हम इसकी बात करें तो देखिए इसमें क्या है, फर्स्ट रो में हमारा कोई भी स्पेस नहीं है। इसमें सबसे पहले देख लीजिए रो कितनी है, फाइव रो है। तो रो के लिए हम सिंपली अपना लूप चला देंगे आई का। तो यहाँ पे देखिए हम फॉर लूप चलाएंगे, फॉर I in range.
तो देखिए यहाँ पे एक और आप चीज़ नोटिस करिए कि जो फर्स्ट रो हमारी है उसमें कोई स्पेस नहीं, सेकंड में वन स्पेस है, फिर टू स्पेस है, फिर थ्री स्पेस है, फिर फोर स्पेस है, फिफ्थ नंबर पे हमारा स्टार प्रिंट हो रहा है। तो यहाँ पे क्या है कि स्पेसेस जो हमारे हैं इंक्रीजिंग फॉर्मेट में है। तो यहाँ पे जो हम आई का लूप चला रहे हैं इसको डिक्रीमेंट में चलाएंगे। कैसे, चलिए देखते हैं। यहाँ पे हमने ब्रैकेट ओपन किया, जो आई है हमारा कब से चलेगा, फाइव से चलेगा, कॉमा यहाँ पे हमने सेपरेट किया और कब तक चलेगा, ज़ीरो तक चलेगा। ज़ीरो दिया है मीन्स वन तक जाएगा, कॉमा से सेपरेट किया। अब फाइव से ज़ीरो जा रहा है मीन्स डिक्रीमेंट ही होगा, माइनस वन होगा कि पहली बार फाइव होगा, फिर फोर, फिर थ्री, फिर टू, फिर वन आएगा। और यहाँ पे हमने कोलन लगाया, ये तो रो की बात हुई। अब यहाँ पे स्पेसेस की बात करते हैं कि स्पेसेस के किस तरीके से आएंगे। तो यहाँ पे फॉर लूप चलाया, स्पेस के लिए हमने के किया। तो देखिए जब स्पेसेस हम प्रिंट कराएंगे यहाँ पे कैसे वन से चलाएंगे कि हाँ स्पेसेस तो वन से ही चलेंगे और कब तक चलेंगे, सिक्स माइनस आई कर रहे हैं। तो देखिए जब सिक्स माइनस आई हम यहाँ पे कर रहे हैं तो फर्स्ट टाइम हमारा आई कितना है, फाइव लेकर के आएगा, तो सिक्स माइनस आई, तो यहाँ पे देखिए सिक्स है माइनस आई, सिक्स से फाइव गया मीन्स वन बचा और ये वन है, तो एक यहाँ भी वन है, यहाँ भी वन है, तो, तो लेस देन चलता है। तो फर्स्ट टाइम ये कोई भी हमारा स्पेस प्रिंट नहीं करेगा, इसलिए यहाँ पे आई को हम डिक्रीमेंट में चला रहे हैं, मीन्स फाइव से स्टार्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पे हम प्रिंट करा लेंगे। तो ये तो बात हुई स्पेस की। अब बात करते हैं कि हमें क्या फर्स्ट रो में स्टार भी चाहिए। तो जब ये स्पेसेस हमारे क्लियर हो गए तो बस अब हमें स्टार हमें प्रिंट कराना है। तो स्टार के लिए यहाँ पे सिंपली हम जे का लूप चला देंगे। अब देखिए जो जे हमारा, अब देखिए जे हमारा चलेगा वन से चलेगा और कितना चलेगा, आई प्लस वन चलेगा। अब देखिए आई प्लस वन क्यों चलेगा, फर्स्ट टाइम जब ये चलेगा तो ये वन से चलेगा I plus one, I first time कितना लेके आ रहा, फाइव प्लस वन चलेगा मीन्स ये सिक्स हो जाएगा, तो लेस देन सिक्स चलेगा तो वन से लेके फाइव तक चलेगा, means five one two three four five means five बार क्या प्रिंट करे, स्टार प्रिंट करे। तो यहाँ पे हमने प्रिंट फंक्शन चलाया, ब्रैकेट ओपन किया, इन्वर्टेड कॉमा में हम दे देंगे स्टार को और यहाँ पे हम चला देंगे एंड कि जिससे लाइन ना चेंज हो, एक ही लाइन पे हमें स्टार मिल जाए। हमने यहाँ पे एंड चलाया। अब इसके बाद जब ये वाला लूप हमारा कंप्लीट हो जाएगा तो इसको यहाँ पे हम दे देंगे नेक्स्ट लाइन के लिए प्रिंट फंक्शन चलाएंगे, ब्रैकेट ओपन और क्लोज कर देंगे। तो इससे क्या होगा, हमारा नेक्स्ट लाइन पे आ जाएगा। सबसे पहले हम इसको रन करा के देखिए हमारा पैटर्न सही आ रहा है। यहाँ पे ये देखिए सेमी कोलन हो गया है, इसको कोलन कर दें। तो देखिए हमारा जो शेप था वो तो बिल्कुल करेक्ट फॉर्मेट में आ रहा है। अब देख लेते हैं इसकी वर्किंग क्या है, किस तरीके से आ रहा है।
तो देखिए फर्स्ट टाइम I हमारा कितना है, फाइव होगा, ज़ीरो तक जाएगा, हर बार डिक्रीमेंट होगा। तो फर्स्ट टाइम I है, के हमारा जब चलेगा मीन्स स्पेसेस के लिए तो वन से चलेगा, सिक्स माइनस फाइव तो कितना वन आ जाएगा, और यहाँ भी वन है तो ये स्पेसेस वाली लाइन फर्स्ट टाइम नहीं चलेगी, इसीलिए फर्स्ट टाइम कोई भी स्पेस यहाँ पे नहीं है। फिर इसके बाद ये जे में आ जाएगा, जे वन से स्टार्ट होगा, कब तक चलेगा, आई प्लस वन, आई में फर्स्ट टाइम फाइव होगा, five plus one means six, means less than six चलेगा, वन से फाइव टाइम चल, वन से फाइव तक चलेगा, क्या प्रिंट करेगा, स्टार, इसीलिए वन से फाइव तक चला तो इसने स्टार को प्रिंट किया है। और फिर यहाँ पे इससे बाहर आ जाएगा नेक्स्ट लाइन पे, अब आई हमारा क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, डिक्रीमेंट हो जाएगा, और इसमें आ जाएगा वन से चलेगा, सिक्स माइनस फोर हो जाएगा, तो सिक्स माइनस फोर कितना हुआ, टू, तो लेस देन टू चलेगा, मीन्स वन टाइम चलेगा। यहाँ पे टू है, लेस देन टू चलेगा, वन से मीन्स एक बार चलेगा, क्या प्रिंट करेगा, स्पेस को प्रिंट करेगा, तो एक स्पेस देखिए यहाँ पे आ गया सेकेंड लाइन में हमारा। फिर क्या जे हमारा चलेगा, आई प्लस वन, आई फोर है, प्लस वन चलेगा, five means less than five चलेगा, तो फोर तक चलेगा, वन से फोर तक क्या ये स्टार को प्रिंट करेगा। तो सेकेंड लाइन में इसलिए देखिए हमारे कितने स्टार हैं, फोर। फिर ये ऊपर जाएगा, अब क्या हुआ, ये थ्री हो गया, आई की वैल्यू कितनी है, थ्री है। अब यहाँ पे के वाले लूप में आ जाएगा, वन से चलेगा, सिक्स माइनस थ्री हो जाएगा, जब सिक्स माइनस थ्री हुआ तो यहाँ पे थ्री बचा, लेस देन थ्री चलेगा तो कितना वन टू चलेगा, दो बार जब चलेगा तो मीन्स दो बार ये स्पेस को प्रिंट करेगा। फिर यहाँ पे वन से चलेगा जे और आई प्लस वन चलेगा, आई हमारा कितना था, थ्री था, plus one four, means less than four चलेगा, वन टू थ्री, तो थ्री बार क्या हमारे स्टार प्रिंट हो गई, देखिए स्टार प्रिंट हो गए थर्ड लाइन पे। फिर ये ऊपर जाएगा, इस बार कितना हो जाएगा आई, इस बार आई हमारा हो जाएगा टू, क्योंकि देखिए डिक्रीमेंट ऑपरेटर है, इस बार आई हमारा हो गया टू। फिर इसमें आएगा वन से स्टार्ट होगा, six minus two means four तक चलेगा, मीन्स लेस देन फोर चलेगा, तो वन से थ्री तक चलेगा, क्या प्रिंट करेगा, स्पेस प्रिंट करेगा, स्पेस प्रिंट किए, फिर ये वाली जे वाली लाइन में आ जाएगा, आई की वैल्यू देखिए टू है, प्लस वन हो जाएगा, थ्री लेस देन थ्री चलेगा, वन से थ्री तक वन से लेस देन थ्री चलेगा, मीन्स वन से टू तक चलेगा, क्या स्टार प्रिंट किए। फिर ये तो देखिए अब क्या होगी, इसकी आई की वैल्यू लास्ट टाइम वन हो जाएगी, फिर वन से स्टार्ट होगा, सिक्स माइनस आई है, मीन्स सिक्स से आई गया, वन चला गया, तो कितना फाइव बचा, लेस देन फाइव चलेगा तो फोर तक चलेगा, वन से फोर तक क्या स्पेस प्रिंट करेगा, तो लास्ट वाली लाइन में देखिए क्या स्पेसेस इसने प्रिंट कर दिए हैं। फिर इसमें जे वाली लूप में आएगा, वन से चलेगा, आई हमारा क्या है, आई हमारा वन है, वन प्लस वन टू हो गया, तो लेस देन टू चलेगा, तो एक बार चलेगा तो एक बार क्या स्टार इसने प्रिंट कर दिया, फिर डिक्रीमेंट होगा तो ये ज़ीरो हो जाएगा, तो इक्वल ये भी ज़ीरो ये भी ज़ीरो, तो ज़ीरो ज़ीरो में नहीं चलेगा, तो यहीं से हमारा प्रोग्राम जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो जो हमारा पैटर्न होगा वो हमें इस तरीके से मिल जाएगा। अगर हमें इसमें भी नंबर्स के फॉर्मेट में चाहिए तो जो आप यहाँ पे स्टार प्रिंट करा रहे हैं, आप यहाँ पे सिंपल आई दे दीजिए, तो आई की जो वैल्यू हर बार होगी वो यहाँ पे प्रिंट करके दे देगा। तो देखिए क्या नंबर्स आ रहे हैं, नंबर्स हमारे वही रिपीट हो रहे हैं क्योंकि इनर लूप हमारा जे में चल रहा है, लेकिन जो आई की वैल्यू ऊपर से लेकर आ रहा है वही प्रिंट कर रहा है। फर्स्ट टाइम I की वैल्यू फाइव लेके आया है, वही आई बार बार यहाँ पे प्रिंट हो रहा है, इसीलिए बार बार यहाँ पे फाइव प्रिंट हो रहा है। फिर देखिए फोर लेकर के आएगा तो जे का जब लूप चलेगा तो फोर बार बार प्रिंट करेगा। लेकिन देखिए पैटर्न हमारा नहीं चेंज हो रहा, मीन्स शेप हमारा वही रहेगा क्योंकि स्पेसेस में हमने कोई चेंजमेंट यहाँ पे नहीं किया है और के वाला लूप जैसे चल रहा था वैसे ही चल रहा। अगर यहाँ पे हम जे चला देंगे तो देखिए हमारा ये वाला शेप हमें मिल जाएगा। जे क्या है, हर बार वैल्यू चेंज करेगा, वन से चलेगा, आई की जो वैल्यू होगी उस प्लस वन करेगा। तो यहाँ पे देखिए नंबर क्या है, इंक्रीजिंग फॉर्मेट में मिल रहा है वन टू थ्री फोर, क्योंकि जे हमारा हर बार वन से स्टार्ट होगा और जितने तक यहाँ पे आई होगा उतने तक ही इसको रन करेगा। तो ये था सिंपल से पैटर्न बनाने का मेथड कि पिरामिड किस तरीके से बनाएंगे, ये ट्रायंगल किस तरीके से बनाएंगे, इसका रिवर्स किस तरीके से बनाएंगे। सो I hope आपको ये सारे कॉन्सेप्ट समझ में आए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।